नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में Ireda स्टॉक को डिस्कस करेंगे। Ireda स्टॉक में एक बड़ी खबर हमने देखा था जहां कंपनी को एक बड़ा ऑर्डर मिला था और दूसरी बड़ी खबर ये है कि इसकी सब्सिडरी जो है वो इनको एस्टेब्लिश होगी गुजरात फाइनेंशियल, जो गुजरात के अंदर जो गिफ्ट सिटी में, गिफ्ट सिटी में Gujarat international financial tech city जो है उसके अंदर। तो एपिसोड में आगे बढ़ें इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। यहाँ तो पिछले सिक्स मंथ के ट्रेंड तो बेटर दिखेंगे, लेकिन तीन, लगभग दो तीन महीने से ये स्टॉक अंडर परफॉर्म है। और यहाँ देखेंगे कि इन कंप्लायंसेस विद रेगुलेशन इतना इतना, वाइड लेटर डिपार्टेड इतना, registration Ireda global green energy finance IFSC limited, a subsidiary of Ireda, a financial company at Gift City today in the presence of Sri Prahlad Joshi, the Honorable Union Minister of New and Renewable Energy, Consumer Affairs, Food and Public Distribution, Sri Keshubhai Desai, the Honorable Minister of Finance and इतना इतना इन this regard copy है। यहाँ देखेंगे Ireda ग्लोबल ग्रीन एनर्जी जो है वो प्रो प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन जो है आईएफएसए से रिसीव किया है। ये एक बड़ी खबर रही। इसके अलावा जो दूसरी खबर है वो यहाँ पे देखेंगे कि एक 900 मेगावाट का हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को लेकर के एमओयू साइन करा, एक बड़ा ऑर्डर मिला। उसके लिए जो सेबी है उसने क्लियरिफिकेशन मांगा है, रेगुलेटरी जो बोर्ड है हमारे बाजार का उसने क्लियरिफिकेशन मांगा है और वो रिप्लाई अभी भी अवेटेड है। तो क्या ये न्यूज के बाद एक बड़े ट्रेंड एक्सपेक्ट करेंगे, क्योंकि from past one month stock is trading on lower side, जबकि डिलीवरी भी वीक ही दिख रहा है, आज का वॉल्यूम कॉमन है, तो क्या एक बड़े रिवर्सल एक्सपेक्ट किए जाएंगे? तो मैं कहूंगा थोड़ा कॉशन। ये एक ट्रेंड लाइन है, यहाँ देखेंगे तो ये एक ट्रेंड लाइन है और ऐसे में जब तक 260 के लेवल का ब्रेकआउट नहीं हो एक बड़े ट्रेंड एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। 260 के ऊपर ही मुझे लगता है कि ट्रेंड में आपको राइड करना चाहिए, वरना ये एक रेजिस्टेंस है और।